Dosto Bharat Sarkar ने एक नई सुविधा शुरू की है दोस्तों, जिसके तहत आप COVID-19 के certificate को अपने WhatsApp से ही Download कर सकते हैं दोस्तों। यदि आप COVID-19 का वैक्सीन ले चुके हैं तो आपके लिए सबसे इम्पोर्टेंट काम है दोस्तों certificate को Download करना। Certificate का जरूरत आपको हर जगह पड़ सकता है दोस्तों। जैसे मान के चलिए यदि आप है सो एक देश से दूसरे देश में ट्रेवल करना चाहते हैं तब भी आपको certificate का जरूरत पड़ेगा, या आप है सो एक स्टेट से दूसरे स्टेट में भी ट्रेवल करना चाहते हैं, या बहुत से ऐसे सरकारी और गैर सरकारी संस्थान है दोस्तों जहां पे आपको एंट्री लेने के लिए certificate का जरूरत पड़ सकता है, इसलिए आपको certificate को Download करके अपने पास रख लेना है। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप कि आप है सो अपने WhatsApp से COVID-19 के certificate को कैसे Download कर सकते हैं।
तो इसके लिए दोस्तों सबसे पहले आपको एक मोबाइल नंबर सेव करना पड़ेगा। तो मोबाइल नंबर सेव करने के लिए दोस्तों आप अपने फ़ोन डायलर को ओपन कर लें। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक नंबर टाइप करना है जो कि है nine zero one three one five one five one five. देख लीजिए इस नंबर को, ये नंबर आपको जो है किसी भी नाम से सेव कर देना है, ठीक है। आप जिस भी नाम से सेव करना चाहते हैं सेव कर सकते हैं, बस आपको नाम याद रखना है। जैसे मैं एस नाम से इस नंबर को सेव कर देता हूँ, तो यहाँ पे मैं एस टाइप करके यहाँ पे सेव वाले पे क्लिक कर देता हूँ, तो ये नंबर एस नाम से सेव हो गया, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है, तो आपको अपने WhatsApp को ओपन करना। ओपन करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे क्लिक करना है, यहाँ पे आप है सो क्लिक कर दे, ठीक है। उसके बाद थ्री डॉट में आप है सो क्लिक करें और रिफ्रेश में क्लिक करके रिफ्रेश कर दें। उसके बाद दोस्तों वो नंबर, जो नंबर आपने है सो जिस भी नाम से सेव किया था उस नंबर को आपको जो है यहाँ पे सर्च करना है, ठीक है। जैसे मैंने इस नाम से सेव किया था, तो सर्च करने के बाद दोस्तों यहाँ पे खोजना पड़ेगा वो नंबर कहाँ पे है। तो देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे है इस नाम का नंबर, तो यहाँ पे क्लिक करना है, ठीक है। तो इसका चैट ओपन हो जाएगा, देख सकते हैं ओपन हो गया है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको जो है चैट में यहाँ पे आपको लिखना है Download Certificate, यहाँ पे आपको लिखना है Download Certificate, ठीक है, C R T I F I C A T certificate. उसके बाद दोस्तों ये मैसेज जो है इसको आपको सेंड कर देना है, ठीक है। ये मैसेज Download Certificate लिख के आपको सेंड कर देना है, तो ये मैसेज उसके पास चला जाएगा दोस्तों, देख सकते हैं चला गया है। उसके बाद दोस्तों क्या बोल रहा है यहाँ पे कि एक ओटीपी आएगा, ठीक है। देख सकते हैं ऊपर में ओटीपी आ गया है, तो उस ओटीपी को आपको कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर देना है, ठीक है। यहाँ पे पेस्ट करके फिर से ये ओटीपी को उसको सेंड कर देना है। तो मैं यहाँ पे पेस्ट करके सेंड कर देता हूँ। देख सकते हैं दोस्तों ओटीपी चला गया और उधर से एक और यहाँ पे मैसेज आ गया, बोल रहा है कि यहाँ पे आप है सो डायरेक्ट इस लिंक पे क्लिक करके Download कर सकते हैं और नहीं करना चाहते हैं तो आपको जो है जो नंबर आप है सो रजिस्टर्ड किए थे उस नंबर को यहाँ पे आपको डालना पड़ेगा। तो मैं अपना नंबर यहाँ पे डाल देता हूँ जिस नंबर से मैंने अपना रजिस्ट्रेशन किया था, ठीक है। तो मैं अपना नंबर यहाँ पे डाल देता हूँ दोस्तों जल्दी से। तो मैंने अपना नंबर डाल दिया दोस्तों। उसके बाद इस नंबर को मैं सेंड कर देता हूँ, ठीक है। तो देख सकते हैं मेरा नंबर सेंड हो गया है।
उसके बाद वेट करता हूँ। तो देख सकते दोस्तों उधर से क्या आया, बोल रहा है कि एक ओटीपी फिर आया, ठीक है। तो इस ओटीपी को मैं फिर से यहाँ पे कॉपी करता हूँ। कॉपी करने के बाद दोस्तों यहाँ पे पेस्ट करके यहाँ से सेंड कर देता हूँ ओटीपी को, ठीक है। उसके बाद थोड़ा सा वेट करता हूँ तो देख सकते हैं दोस्तों एक और मैसेज आ गया और यहाँ पे बोल रहा है, यहाँ पे बोला जा रहा है दोस्तों कि मेरा जो नंबर है मोबाइल नंबर, वो उस मोबाइल नंबर पे दो यहाँ पे रजिस्ट्रेशन किया हुआ है, एक मेरा नाम और एक मेरा भाई का नाम से, ठीक है। तो यहाँ पे आपका जितना भी रजिस्ट्रेशन किया हुआ रहेगा सारा दिखा देगा। तो आप जिसका भी Download करना चाहेंगे, जैसे फर्स्ट में दिखा रहा है वन नंबर में मेरा नाम और टू नंबर में मेरे भाई का नाम, तो मैं अपना ही Download करना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पे एक लिख के और सेंड कर देता हूँ। तो आपको जिसका भी Download करना है उसी के नाम के आगे वाला अक्षर आपको लिख देना है, ठीक है। जैसे मैं वन लिखता हूँ ताकि मेरा ही Download हो। तो देख सकते हैं दोस्तों मेरा Certificate यहाँ पे आ गया, ठीक है। तो कुछ नहीं करना है, Download करने के लिए यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है इस गोल घेरे पे। यहाँ पे जो गोल घेरा दिख रहा है यहाँ पे आपको बस क्लिक करके छोड़ देना है, तो ऑटोमेटिक ये Download हो जाएगा। देख सकते हैं दोस्तों Download होना स्टार्ट हो गया, ये तुरंत Download भी हो गया। तो मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ और इसको ओपन करके आपको दिखाता हूँ। तो देख सकते हैं दोस्तों ये ओपन हो गया है और मेरा यहाँ पे Certificate सक्सेसफुली Download हो गया है और खुल भी गया है दोस्तों। यहाँ पे सारा चीज़ लिखा हुआ है, मैंने यहाँ पे सिक्योरिटी पर्पज़ के लिए थोड़ा सा ब्लर कर दिया है दोस्तों। तो इसी तरह दोस्तों आप है सो बहुत ही आसानी से Certificate को Download कर सकते हैं दोस्तों अपने WhatsApp से। जो भी प्रोसेस मैंने आपको बताया उसी प्रोसेस के जरिए आप है सो अपनी Certificate को Download कर सकते हैं दोस्तों।
तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा। यदि पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें। और दोस्तों यदि आपका COVID-19 के Certificate से रिलेटेड कोई भी सवाल हो तो मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।